कि अब देख रहें से साटू मैं देविंदर सिंग लड़ू सुबह सुबह जब देखिए गया तो हाथों में तक्तियां लिए वे महलाएं शांती का नारा देते हुए आज अंतराश्टिय विश्वें शांती दिबस है जब देखा जाता है तो देश में अरा जकता तमाम तर पत्ना सिटी मालसलामी स्टीत ओपीशा के प्रांगन से और ये शांती मार्च जो है वो से असोक राजपत से होता हुआ तमाम अस्थानों से होता हुआ फिर अंतरता पत्ना साहिव रेलवे स्टेशत पंचिता खाड़ा के पास समापन होगा करने के मतलब है क्या कि आज भी लोग एक दूसरे सो हिन भावना है और तनाव किस्तिती रहती है ऐसे में एक अनूठी पहल है पत्ना सिटी में खास करके देखेगा दोर महलाओं में एक उत्साहित है और लोगों का एक संदेश देने का पढ़ियास कर रहे हैं क्या कुछ कर रहे हैं बिश्वे शांती ले और सांती संभव है इसके लिए हर लोग के पास इस संदेश जाना चाहिए इस संदेश जाना चाहिए बाल बाल आज विश्व सांती दिवस है और विश्व सांती दिवस पे हम लोग हर साल एक संदेश यात्रा निकालते हैं जिसमें हम लोग चाहते हैं कि हिंदू मुस्लिम सीख हिसाई आपस में सम्मिल कर रहे हैं और विश्व सांती दिवस पे सांती वक्ता श्री प्रेम रावजी के संदेशों को जन जन पहुचाने का कारी करते हैं यह पटना सिटी में अनुठी पहल है जिसको धरम और जाती से मतलब नहीं है सब धम संभाव रहता है और सभी धरमों के लोग मिलकर हम लोग यह विश्व इस भागदर की जिन्री में कुछ पल सांती के लिए भी होना चाहिए और हम लोग सभी सदा से हैं यह साल में एक बार हम लोग करते हैं आज अंतरास्त्य में सांती दिवस के उपलक्ष में 21 सितंबर को जो निकाला जा रहा है यहां से विश्व सांती दिवस के रूप में मन लाग यहाई